loksabha चुनाव के दौरान उठे संविधान के मुद्दे ने अब एक अलग ही मोड़ ले लिया है। अब ये सिर्फ संविधान का मुद्दा न रहकर जय हिन्दूराष्ट्र बनाम जय संविधान हो गया है। एक बार फिर से जय संविधान का मुद्दा गर्माता नजर आ रहा है। अब यह आरोप तक लग गया है कि संसद में जय संविधान तक बोलने पर आपत्ति की जा रही है। इसे लेकर अब congress नेता Priyanka Gandhi पूछ रही हैं कि क्या जय संविधान भारत की संसद में नहीं बोला जा सकता। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं the Nagari news. पहले ये जानते हैं कि ये मामला उठा कहां से था। दरअसल शपथ ग्रहण समारोह में देश भर के सांसदों ने अपने अपने तरीके से शपथ ग्रहण किया। ऐसे में संसद सत्र के चौथे दिन जब केरल के तिरुवनंतपुरम loksabha सीट से सांसद निर्वाचित हुए congress के शशि थरूर सांसद के रूप में शपथ ग्रहण करने के बाद लौट रहे थे, तभी मामला शुरू हुआ। संसद सदस्य के रूप में शपथ लेने के बाद शशि ने जय संविधान का नारा लगाया और जब ombirla से हाथ मिलाकर अपनी सीट की ओर लौट रहे थे, स्पीकर ने उन्हें टोका। स्पीकर ombirla ने कहा कि संविधान की शपथ तो ले ही रहे हो, ये संविधान की शपथ है। स्पीकर की इस बात पर congress के सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने अपनी जगह खड़े हुए और बोले कि इस पर आपको आपत्ति नहीं होनी चाहिए थी सर। जवाब में ombirla भी बोल पड़े कि किस पे आपत्ति, किस पे आपत्ति ना हो, सलाह मत दिया करो, चलो बैठो। इसी के साथ अब congress समर्थक भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर कर रहे हैं, जिसमें एक तरफ शशि थरूर का वीडियो है तो दूसरी तरफ सांसद छत्रपाल सिंह का वीडियो है, जो शपथ लेने के दौरान जय हिन्दूराष्ट्र कहते नजर आ रहे हैं। जिसके बाद लोग ये पूछ रहे हैं कि जय हिन्दूराष्ट्र पर ombirla चुप है तो जय संविधान पर आपत्ति क्यों। अब इस घटना पर Priyanka Gandhi ने भी कल ट्वीट किया, भारत की संसद में जय संविधान नहीं बोला जा सकता। संसद में सत्ता पक्ष के लोगों को असंसदीय और असंवैधानिक नारे लगाने से नहीं रोका गया, लेकिन विपक्षी सांसद के जय संविधान बोलने पर आपत्ति जताई गई। चुनावों के दौरान सामने आया संविधान विरोध अब नए रूप में सामने है, जो हमारे संविधान को कमजोर करना चाहता है। जिस संविधान से संसद चलती है, जिस संविधान की हर सदस्य शपथ लेता है, जिस संविधान से हर नागरिक को जान और जीवन की सुरक्षा मिलती है, क्या विपक्ष की आवाज दबाने के लिए उसी संविधान का विरोध किया जाएगा? वहीं राजस्थान के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह Dotasara ने भी ट्वीट किया और लिखा कि loksabha चुनाव में भाजपा ने बार-बार संविधान बदलने की बात की, अब उनके नेता संवैधानिक पदों पर बैठकर संविधान का विरोध कर रहे हैं। क्या संसद में जय संविधान बोलना गुनाह है? loksabha सभापति सदैव भूल रहे हैं कि नवनिर्वाचित सांसद उसी संविधान की शपथ ले रहा है जिससे संसद चलती है। बाबा साहेब ने संविधान से जनता को अधिकार दिए, क्या भाजपा जनता की आवाज दबाने के लिए उसी संविधान का विरोध करेगी? ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari news. शुक्रिया।